अभी हम मुंबई में वर्सोवा बीच के बिल्कुल सामने खड़े हैं पीछे का पहले जो शांदार नजारा है वो आप देख लीजिए और यही से मैं आपको मुंबई के लोग उत्तर प्रदेश के चुनाओं के बारे में क्या सोचते हैं और वो लोग किसे जिताना चाहते है उन लोगों से इस पर बात करेंगे और हमारे साथ मुंबई के ही हैं यहीं कहना आप किसे आप जीताना किसको चाहते हैं योगी को चाहते हैं तिको उनको अनुशासन अच्छा रहा और उनके राज में दंगल नहीं हुआ है कुंड़ा गर्दी हुआ नहीं है अब दम कम हु हुआ इस वज़से आप योगी अधित्यनाथ को चीताना चाहिए अगर दूसरे का सरका राएगा तो फिर वहीं गुंड़ा करते होएगी दंगल होएगे और उम्बै के लड़के हैं और उन्होंने कुछ बोलने से मना कर दिया है बाकी बाकी हम और कुछ लोगों से यहां जो लोग है उनलोगों से से पूछते हैं कि वहां उनके सासन में दंगल फसत नहीं रह और प्रश्टाजार भी नहीं हुआ है और चासन भी अच्छी से चलाया उनों नहीं इस बज़ा से आप योगी आदितना योगी जी काई पाल्टी जीत के आवे तो सबसे अच्छा है और पब्लिक से हम लोग चाहते हैं को भारे गोटों से जही बनाई उनके पाल्टी को कि आई यह कुछ और लोगों से हम पुछने की कोसिस करते हैं और उनसे जानने की कोसिस करते हैं कि मुंबई के लोग किसे जीताना चाहते हैं अच्छा काम हुने कि यूगी जह सुने क्या नाम है आपको चुनाव आपको चुनाव पूजा तो उत्तर प्रदेश में चुनाव है आपको ये बात पता है हाँ पता है किन को आप चाहरे है कि वही चुनाव जीते हैं आपका ऐसा कोई सोच नहीं है कि वही जीते यापका और किस ने किया है आपको पता है कोई आइडिया है तरप्रदेश में चुनाव है पता है इसको जीताना चाहते हैं अब यह साइड में इंट्रेस्टिन है यह पॉलेटी इस में अभी योगी जी पता थो उनको जिता यह बाकी कोई पसंद ही कर रहा है सुद्धाने के लिए अपकी इन लोगों का मुंबाइ के लोग क्या सोचते हैं, वह तेनेugen इस फरक नहीं परता है क्योंकि यई लोग जाएंगे नहीं देने के लिए लेकिन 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 इससे लोग प्रियता का पता चलता है कि कौन सानेता किस जगा पर कितना लोग प्रिया है तो योगी को जितान अच्छे देगा तो यह थोड़ा बहुत कि मैं यूपी से बिलॉंग करता हूं बट में कभी गाया नहीं हूं यह जन्म हुआ था नहीं नहीं जन्म यहां से हुआ था टैडि मा करता है कैसे बिलॉंग करता है यह डैड़ी बिलॉंगिं फ्रों यूपी कही नहीं दिल में योगी जी बसते हैं यस ऐसा पॉलिटीक्स ची ओपर कुछ बोलना नहीं चैकि कौन जितना चीए कौन नहीं तो में को लगता है कि यो मतलब योगी जितना चीए जैसे तैंकि या इसे डेवलप्मेंट हो या फिर यूद के लिए कुछ अच्छा हो तो योगी जितना चीए उत्तर प्रदेश में चुनाओ है बात पता है कि नहीं पहले यह बिलकुर पता है आपकी दृष्टी कोन से बह अधित्यनाथ या अखिलेश यादव जी अगर बात करें वहतर की तो वैसे तो यूपी की जनता को बहुत अच्छे से पता होगा मैं खुद मद्यवदेश से हूं और मद्यवदेश में भाजपा सरकार ने बहुत अच्छा काम किया है तो मेरे खाल से वहां पर भी अगर सर कावित काफी हूं और अकिलेश यादव जी मुझे पता नहीं कि कैसे वक्ता है और कैसा कैसे नेता है बट आशा करता हूं कि वो भी बहतर काम करें बट हमारी ज्यादा जो अपेक्षा है वो योगी आधितिनाज जी से है बिलकुल गह सकते हैं आपके दिल में कौन बसता है नेक्स्ट भाइए मुझे डाएडिया नहीं है चुनाव है कि यह बात जानते हैं कोई तो आइडिया होगा ना कि ये आदमी अच्छा है कि यह अच्छा है मेरे साब से नहीं अच्छा है नहीं उत्तर प्रदेश के चुनाओं में दो नेताओं में से योगी अधित्यनाथ और खिलेश यादो आप किसे पसंद करते हैं अब इसले पांट साल के सरकार में विजेवी सरकार में सुनाए हम लोगों ने बहुत कुछ किये यह पतलब जैसे की राम मंदिर हो गया करप्शन बहुत सारा काम हो गया नेया दो तिन एयरपोर्ट भी बन रहा यूपी में अच् लोग मुंबाई के यूपी एलेक्शन पर बोलना नहीं चाहते हैं क्या कारण क्या हो सकता है यह ज्यादा तर मुंबाई के लोग जो मुंबाई के हैं महाराथी लोग होते हैं अब दूसरे इलेक्शन पर इतना इंट्रफार नहीं करते हैं इंट्रेस नहीं लेते क्योंकि म लोग अपने सुभे सुभे उठके कैसे में ड्यूटी जाओं फिर साम को कैसे रिटर्न आओंगा अफिस के टाइम पर कैसे स्पेंड टाइम जादा थोड़ा बहुत न्यूज देख लिया बस लेकिन बाकी इलेक्शन बाकी करॉप्शन यह सब बढ़ा जहलते ने क्योंकि दो रुपे का तो कुछ मिलने वाला है यह सब चीज में गाओं में लोग रहते तो इलेक्शन करते चोटे मोटे लेता रहते सब लोग ज्यादा इंट्रेस्ट लेते यह सब चीज में क्योंकि काम-कम बात ज्यादा करते हैं कि यही बात यही बात मैं बताना चाहरा हूं कि उत्तर प्रदेश में चुनाव है वहां क्या होगा क्या नहीं वह बात की बात है लेकिन बिहार के लोग कुछ ज्यादा ही इंट्रेस्टेड हैं जैसे ऐसा लगता है कि ओट मतलब बिहार के ही लोगों को जाके देना है और च